गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं moni, welcome to home study channel. आइए आज आपका क्लास फाइव का वीडियो लेकर आए हैं। क्लास फाइव में कमेंट्स आया था एक्सरसाइज टू एफ का क्वेश्चन नंबर फाइव बताने के लिए। तो टू एफ का पिछला भी बहुत बार हम बता चुके हैं बाबू। टू एफ का लगता है कि ये हम पाँचवा बार बता रहे हैं, तो ठीक है फिर से हम बता रहे हैं। एक्सरसाइज प्रीवियस बताया हुआ चैप्टर का है। टू एफ का फाइव बताने के लिए था, तो चलिए यहाँ पे टू एफ का क्वेश्चन नंबर फाइव हम फिर से बता रहे हैं। अब ऐसा नहीं कि आपको पूरा सॉल्व करके बता देंगे, हम आपको थोड़ा हिंट्स दे दे रहे हैं, आप खुद से बना लीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन में बोल रहा है, in a school assembly students are standing equally in sixteen rows having one twenty five students in each rows. बोल रहा है कि एक स्कूल असेंबली होती है जिसमें टोटल कितना रोज बनाया जाता है, रोज यानी कि लम लाइन जो खड़ा होते हैं हम लोग, उसका बोल रहा है कि सोलह रोज में हम लोग खड़ा होते हैं। बोल रहा है कि having one twenty five student in each rows, प्रत्येक लाइन में कितने स्टूडेंट हैं, एक सौ पच्चीस हैं। तो बोल रहे हैं each student has five followers in his hands, पांच ऐसे बच्चे हैं जो अपना हाथ ऊपर किए हुए हैं। How many followers are there in all, तो टोटल है कितने ऐसे बच्चे हैं जो हाथ ऊपर किए हुए हैं। तो इसको देखिए सोलह रोज है, सोलह रोज है ना, तो ये सिक्सटीन रोज में खड़ा हो रहे हैं और सिक्सटीन रोज में टोटल कितने बच्चे हैं, वन ट्वेंटी फाइव। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ना कि टोटल रोज बराबर sixteen, student numbers of student बराबर वन ट्वेंटी फाइव। तो हम यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव में सिक्सटीन से मल्टीपल करेंगे, गुना करेंगे, जो आपका आएगा वो तो यहाँ पे छोड़ देंगे। उसके बाद जितना यहाँ पे सिक्सटीन से मल्टीपल कर कर आएगा, सिक्सटीन से मल्टीपल करने के बाद जितना आएगा उसमें फिर हम फाइव से मल्टीपल करेंगे। कितना से फिर करेंगे हम, फाइव से करेंगे, और ये आपका आंसर होगा। आंसर में देखिएगा कि आया होगा शायद टू थाउजेंड या ऐसे कुछ करके आएगा, उसमें आंसर में एक जीरो नहीं होगा, जो कि आंसर में एक और जीरो दे दिया है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा आंसर आपका गलत दिया हुआ है। तो ये सबसे पहले हम वन ट्वेंटी फाइव में चला चले आते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज टेन में। हम आपको टेन तो पीछे पिछला क्लास में बता चुक बता चुके थे, लेकिन पूरा बताए नहीं थे अभी हम। लेकिन इसमें कुछ कुछ क्वेश्चन आया पूछने के लिए, जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री का सी, यहाँ पे एक्सरसाइज टेन का टेन का थ्री का सी है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा टेन का थ्री का सी, सी बोल रहा है the average of zero point two and zero point zero zero two is zero point two. बोल रहा है कि जीरो पॉइंट टू और Zero point zero zero two का एवरेज क्या ज़ीरो पॉइंट टू आएगा? ये सही है या गलत है? Sorry zero point zero two क्या ये आएगा? सही है या गलत है? तो इसका हम एवरेज निकाल लेते हैं। ज़ीरो पॉइंट टू और zero point zero zero two का एवरेज हम निकालते हैं, यहाँ पे निकालते हैं। Two zero two, zero point two zero two आया, इतना बाई कितना हो जाएगा? हम यहाँ पे एवरेज निकालते हैं zero point two zero two by total कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। यहाँ पे ये होगा तो यहाँ पे कितना जीरो हो जाएगा? एक पर तीन जीरो। फ्रैक्शन में करेंगे तो इसको हम डेसिमल हटाएंगे तो अब इसको काटेंगे, टू से कटेगा, टू वन जा टू जीरो, फिर टू वन जा टू, इतना आ गया। यानी कि इसका ये इसका एवरेज अगर हम निकालेंगे one hundred one by one thousand, अगर एवरेज एक, अगर एवरेज भी लेकर चलेंगे तो इतना नहीं आएगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इतना का average zero point zero two नहीं होगा। तो ये आप निकाल लेते हैं। और क्वेश्चन नंबर थ्री का तो सब बन गया होगा, ट्रू फॉल्स करना है। चलिए आते हैं अब एक्सेस ये क्वेश्चन नंबर टेन तक तो हम आपको बता दिए थे मिनिमम टेम्परेचर और मैक्सिमम टेम्परेचर तक। तो अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह से आपको अभी पढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोल रहा है the the minimum temperature of a town in a certain week was recorded as twenty degree C, eighteen दशमलव nine degree C, twenty one दशमलव फोर डिग्री सी, ट्वेंटी दशमलव three degree C, twenty two दशमलव ट्वेंटी टू डिग्री सी और एक्स्ट्रा। बोल रहा है कि find the average minimum temperature of the week. Question number eleven है, बोल रहा है कि एक the minimum temperature of a town, एक टाउन का मिनिमम टेम्परेचर यानी कि सबसे कम टेम्परेचर, एक सप्ताह का सबसे कम टेम्परेचर का रिकॉर्ड दिया हुआ है बीस डिग्री, अठारह दशमलव नौ डिग्री, इक्कीस दशमलव four degree, dot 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 उन्नीस डिग्री सी, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि find the minimum average of minimum temperature, जो भी आपका टेम्परेचर दिया हुआ है इक्कीस डिग्री सी कॉमा अठारह दशमलव nine degree C dot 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 dot, फिर आगे में लास्ट में करके क्या दिया हुआ है उन्नीस डिग्री सी। ये आपका मिनिमम जो टेम्परेचर है इसका रिकॉर्ड दे दिया है। इसी मिनिमम टेम्परेचर का आपका बोल रहा है कि एवरेज निकालने के लिए, तो हम एवरेज कैसे निकालते हैं, सबको क्या करेंगे, सब टेम्परेचर को क्या करेंगे हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद सेवन से डिवाइड करेंगे, क्योंकि एक वीक, एक वीक में कितने दिन होते हैं, सेवन दिन, तो उसको सेवन से डिवाइड करेंगे, जितना आएगा वो मिनिमम टेम्परेचर का एवरेज निकल जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे बन जाना चाहिए। नंबर ट्वेल्व पे आइए, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है the price of four tables are two sixty two रुपये, सबका लिखेंगे टू सिक्सटी टू रुपये, वन नाइन्टी फोर रुपये, थ्री हंड्रेड सिक्स रुपये और टू ट्वेंटी फाइव रुपये। बोल रहा है कि चार टेबल है जिसका प्राइस दिया हुआ है, find the average price of the table. तो चारों टेबल का एवरेज प्राइस निकलना है, ये चार टेबल दे दिया है। तो इसका बोल रहा है कि जो चार टेबल का रेट दिया हुआ है, इतना रुपये, टू सिक्सटी टू रुपये, वन नाइन्टी फोर रुपये, थ्री हंड्रेड सिक्स रुपये, टू टू फाइव रुपये, तो ये सब का एवरेज रेट आपको निकालना है कि चारों टेबल का कितना होगा। तो इसको भी उसी तरह करेंगे जिस जिस तरह हम पिछला क्वेश्चन को करते आ रहे हैं। इसको भी हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद जो आएगा उसको कितना से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, क्योंकि नंबर्स ऑफ टेबल कितना है, फोर है, इसलिए हम फोर से डिवाइड करेंगे। फोर से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे आपको जो मिलेगा वो आंसर हो जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आइए। थर्टीन बोल रहा है the age of five children are ten years two months, six year eleven months, five fifteen year eight months, ten year four ten year and four year ten months respectively, find their average age. बोल रहा है कि पांच बच्चे हैं जिनका एज दिया हुआ है कि पांच बच्चे, एक इतने साल का है, एक छः साल ग्यारह मंथ का है, एक पंद्रह साल आठ मंथ का है, और एक बारह मही बारह साल का है, एक चार साल और दस मंथ का है। सबका दिया हुआ है एवरेज एज। इसका बोल रहा है लास्ट में फिर कि फाइंड their average age, इसका एवरेज टोटल एवरेज एज निकालिए। तो सा पांच जो लड़का है सबका हम लिख लेंगे। लिखने के बाद सबको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद उसको कितना से डिवाइड करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे नंबर्स ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं, फाइव हैं। फाइव से डिवाइड करेंगे तो वहाँ पे जो आएगा जोड़कर डिवाइड करने के बाद वो आपका एवरेज एज पांचों बच्चे का निकल जाएगा। यहाँ पे आप हम ऐसे आपको ये वर्बली समझा दिए हैं, आपको वहाँ पे लैंग्वेज लिख कर बनाने पड़ेगा। Average age of first children बराबर सेकंड चिल्ड्रेन बराबर थर्ड फोर्थ और फिफ्थ, लास्ट में टोटल एज बराबर लिख लेंगे। उसके बाद जो आएगा एवरेज करके वहाँ पे एवरेज एज बराबर निकल जाएगा आपको। एवरेज एज बराबर सबको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद फोर से, सॉरी फोर है ना, फाइव है, सॉरी, यहाँ से फाइव से डिवाइड कर देंगे और डिवाइड करिएगा लास्ट में आपको जितना साल और जितना मंथ का रहेगा वो आ जाएगा यहाँ पे निकल कर। तो यहाँ पे आपका जो आएगा वो फोर्टीन बोल रहा है। यहाँ पे पहले क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। फोर्टीन बोल रहा है find the average of even and odd number between ten and twenty four, also find which of the average is a smaller. बोल रहे हैं यहाँ पे कि find the average of even and odd number ten and twenty four, between यानी कि बीच में, दस से चौबीस के बीच में इवन और ऑड नंबर का आपको क्या निकालना है, एवरेज निकालना है। Which of the average is smaller, और उसमें जो सबसे छोटा स्मॉलर एवरेज होगा उसको लिखना है कि सबसे स्मॉलर एवरेज बराबर कितना आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम टेन एंड ट्वेंटी फोर के बीच में ऑड और इवन काउंट कर लेंगे कितना होगा, ऑड इवन काउंट करने के बाद सबसे पहले ऑड निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे हम ऑड लिखेंगे, ऑड बराबर टेन और ट्वेंटी फोर के बीच में जितना आएगा उतना बटा जितना गिन लेंगे उतना लिख देंगे एंड ये। उसके बाद फिर इवन का निकालेंगे, इवन में भी उसी तरह करेंगे, जितना आएगा ऊपर हो जाएगा टोटल का और नीचे का जितना काउंट करके संख्या आएगा उसको नीचे डिवाइड करेंगे। और डिवाइड करने के बाद इसको यहाँ पे ऑड का निकलेगा और यहाँ पे इवन का निकलेगा। जब निकल जाएगा तो इसमें स्मॉलर कौन हो जाएगा, या तो ऑड वाला स्मॉलर होगा या तो फिर इवन वाला। आपको डिवाइड करने के बाद पता चलेगा कौन स्मॉलर है, और जो स्मॉलर होगा उसको लिख देंगे ये स्मॉलर एवरेज बराबर इतना, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बन जाएगा आपसे। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन बोल रहा है Pinky secured the following marks in the final examination in her subject. बोले एक पिंकी नाम की मैम है जो अपने एग्जाम, अपने सब्जेक्ट के एग्जाम में मार्क्स सिक्योर किए हैं। इंग्लिश में कितना eighty one, Hindi seventy nine, science eighty two और मैथ नाइन्टी थ्री, कंप्यूटर एटी। यहाँ पे हम सबका इंग्लिश का कितना है एटी वन, हिंदी का कितना है सेवेंटी नाइन और साइंस का कितना है एटी टू, साइंस का एटी टू है, मैथ का है, मैथ का नाइन्टी थ्री है, कंप्यूटर का क्या है एटी है। इस तरह मार्क्स सिक्योर किया गया है, एक म-, ये इसका बनाया गया है। उसके बाद इसको बोल रहा है फर्स्ट क्वेश्चन नंबर ए बोल रहा है कि हर एवरेज मार्क्स, बोल रहा है फर्स्ट में कि एवरेज मार्क कितना होगा, तो एवरेज मार्क पूरे का ना पूछ रहा है एवरेज मार्क्स, तो हम सबको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद टू फोर और फाइव, यहाँ पे ऐड करने के बाद जितना आएगा उसमें कितना से फाइव से डिवाइड कर देंगे और टोटल का एवरेज मार्क्स आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ए बन गया। बी में ये क्वेश्चन नंबर ए हो गया। बी में बोल रहा है in how many subject she got higher marks than the average. बोल रहा है how many subject, कितने सब्जेक्ट में she got higher marks than the, than the average, कितने मार्क्स, कितने सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा मार्क्स प्राप्त हुआ। तो कितने सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा मार्क्स प्राप्त हुआ हम यहाँ से निकाल लेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे ना, तो सबसे ज़्यादा मार्क्स किसमें लग रहा है नाइन्टी थ्री। उसके बाद बोल रहा है in how many subject he got lower marks than the average, सबसे कम मार्क्स किस सब्जेक्ट में प्राप्त हुआ, तो भी देख लेंगे सबसे कम मार्क्स किस सब्जेक्ट में प्राप्त हुआ है। तो ये स्केल देखकर आपको पता चलेगा हायर मार्क्स और लोअर मार्क्स आ जाएगा समझ में। जैसे शॉर्ट तरीके से बताएं उस तरह आपको भी शॉर्ट तरीके से मैथ बनाना है, नहीं आपको लैंग्वेज वाला मैथ को लैंग्वेज लिख कर बनाने के लिए रहेगा। हम बार बार आपको बोलते भी हैं वीडियो में कि जो लैंग्वेज वाला मैथ है उसको लैंग्वेज लिख कर बनाइए। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन बोल रहा है the average of ten numbers is sixty two if the average of first nine of them is sixty three find the tenth number. बोल रहा है कि जो टेन नंबर का एवरेज है वो कितना है, सिक्सटी टू है। उसके बाद बोल रहा है कि एवरेज ऑफ नाइन नंबर का कितना है, सिक्सटी थ्री है। तो बोल रहा है कि फाइंड द टेन नंबर, तो टेन नंबर इसका एवरेज आपको निकालना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से, और यहाँ पे कितना से करेंगे, नाइन से। और ये करने के बाद हम इसमें से हमको ये निकालना है तो हम इसको माइनस कर देंगे, आ जाएगा। इस तरह क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी आ जाएगा। तो टेन नंबर बराबर लिखेंगे यहाँ पे, hence average of average of ten number बराबर, ठीक है। आपको जितना माइनस करके आ जाएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बना लेंगे। तो आज बस आपको इतना ही दे रहे हैं, इलेवन से लेकर सिक्सटीन तक आप पूरा बना लीजिएगा, और वो भी बाय लैंग्वेज, लैंग्वेज से बनाना है। और इसमें आपको जो प्रॉब्लम होगी वो कमेंट्स में भेजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, और नेक्स्ट आप अगर आपको वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, thanks.